हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स क्या आप बहुत दिनों से एक लड़की को पटाने में लगे हुए हैं और आप कोशिश किए जा रहे हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता कि वो लड़की आपको पसंद करती है या नहीं। आज हम इस क्वेश्चन का आंसर आपको ज़रूर देंगे और आज का हमारा टॉपिक है, क्या वो लड़की आपको पसंद करती है? फ्रेंड्स देखिए, लड़कियाँ बहुत ज़्यादा हिंट देती हैं कि वो आपको पसंद करती हैं नहीं, लेकिन उस हिंट को ग्रैब करने वाला कोई होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, हम लड़के अक्सर इन चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं जो कि लड़कियाँ ऐसा करती हैं हमें हिंट देने के लिए। हम हम लोग बिल्कुल समझने की कोशिश ही नहीं करते और हम अपनी कोशिश किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम कुछ चीज़ों की बात करेंगे जिससे कि ये पता लगाया जा सकता है कि लड़की आप में इंटरेस्ट ले रही है या नहीं, क्या वो आपको लाइक कर रही है या नहीं। फ्रेंड्स, पहली बात हम करते हैं फर्स्ट पॉइंट जो कि है आँखें, नज़रें। फ्रेंड्स, क्या अक्सर ऐसा होता है कि जब भी आप कॉलेज में, स्कूल में या फिर कहीं पे भी कोई भी सिनेरियो हो सकता है कि आपकी आँखें मिल रही हैं और जैसे ही आँखें मिलती हैं वो तुरंत हटा लेती है, क्या वो शर्मा जाती है? फ्रेंड्स, अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब वो हिंट दे रही है कि वो आपको पसंद कर रही है, एटलीस्ट वो आप में इंटरेस्ट ले रही है। फ्रेंड्स, क्योंकि नॉर्मल क्या होता है, अगर आपकी आँखें मिल रही हैं तो फिर वो हटा लेगी, लेकिन एक हटाना अलग सा होता है कि वो एक शर्माहट सी आ जाती है। दूसरा फ्रेंड्स कि वो क्या आपको देख के कभी-कभार स्माइल कर रही है? ठीक है फ्रेंड्स, स्माइल अगर वो कर रही है तो फुल ऐसा नहीं दिखाएगी कि वो आपको देख कर ही स्माइल कर रही है। हो सकता है कि वो आपको देख कर स्माइल कर रही है और फिर वो अपनी फ्रेंड से बात करने लग जाए, तो इसका भी मतलब हो सकता है कि वो आप में इंटरेस्ट ले रही है। क्या वो आपको नोटिस करती है? ये हमारा थर्ड पॉइंट है कि क्या वो आपको नोटिस कर रही है। फ्रेंड्स, अक्सर ऐसा होता है कि आप वो अपने ग्रुप में हैं या आप भी उसके ग्रुप में हैं या नहीं हैं, बट वो बात तो कर रही है अपने फ्रेंड से, लेकिन वो थोड़ी थोड़ी देर में आपको नोटिस कर रही है कि आप क्या कर रहे हैं, कि कुछ किससे बात कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं, वो आपको नोटिस कर रही है। तो फ्रेंड्स, ये भी एक हिंट है। उसके बाद हम बात करते हैं कि क्या वो आपसे बात करते वक्त अपने बालों से खेलती है। ये फ्रेंड्स बहुत ही बड़ा हिंट होता है कि अगर कोई भी लड़की आपसे बात करते वक्त अगर वो उसके अंदर में मन में कोई हलचल होती है या दिल में कोई हलचल होती है तो उसको कवर करने के लिए वो कुछ ना कुछ अनकॉन्शियस चीज़ें करती हैं। जैसे कि वो अपने बालों से, जैसे कि वो बाल आगे करके अगर उसको सहला रही है, बाल को खींच रही है या जो भी खेल रही है उससे, वो एक बहुत बड़ा हिंट होता है। या फिर वो अपने होठ को दांतों में दबा रही है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही बड़ा हिंट है। अगर ये हिंट आपको मिल रहा है तो फिर अलग ही लेवल की बात होती है। इसको ये भी माना जाता है कि वो इनडायरेक्टली आपको किसके लिए अप्रोच कर रही है। मैं नहीं मानता इतना कि ऐसा हो सकता है, क्योंकि लेकिन बहुत ही मुश्किल से ये हिंट मिलता है लड़कियों की तरफ से, लेकिन अगर आपको ये मिल रहा है तो बहुत बल्ले ही बल्ले वाली बात है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, उसके बाद हम बात करते हैं कि क्या वो जलती है जब आप किसी और लड़कियों से फ्लर्ट करते हैं या बात करते हैं। फ्रेंड्स देखिए, लड़कियाँ ऐसी होती हैं कि उनको ये चाहिए होता है कि आप जो भी करें उसी के साथ करें, अगर वो आपको पसंद करती है तो। अगर नहीं करती तो उसको कोई मतलब नहीं है, आप कहीं पे भी जाएं कुछ भी करें उसको कोई लेना देना नहीं होगा। लेकिन अगर वो आपको ऐसा बोलती है, जैसे कि आप किसी अपनी फ्रेंड से मस्ती कर रहे हैं या फ्लर्ट कर रहे हैं और उसके बाद वो आपको बोलती है कि यार पता है वो लड़की ना सही नहीं है, उस लड़की का कैरेक्टर ना सही नहीं है, या फिर तुम उससे बहुत मस्ती से बात कर रहे थे, मैं देख रही थी क्यों कर रहे थे, तो इसका मतलब है कि वो थोड़ा सा जल रही है, उसको ये पसंद नहीं आ रहा कि आप किसी और लड़की से बात कर रहे हैं, क्योंकि लड़कियों को कंपटीशन पसंद नहीं होता। उसके बाद फ्रेंड्स हम बात करते हैं कि जब वो आपसे बात करे तो क्या वो आपको टच करती है। देखिए फ्रेंड्स, लड़कियां अगर आपको पसंद करेंगी या लड़की अगर कोई आपको पसंद करती होगी तो किसी ना किसी बहाने से आपको टच करने की कोशिश ज़रूर करेगी। आ, हो सकता है कि वो आ, इसी बहाने टच कर ले कि आपके हाथ में कुछ लगा है उसको हटाने के, या फिर वो आपको मजाक मजाक में एक हल्के हाथ से थप्पड़ मार दे, या फिर वो आपके शोल्डर को टच करे, या अपनी कोहनी से आपके हाथों पे मार दे। तो फ्रेंड्स ये एक हिंट होता है कि वो आप में इंटरेस्ट ले रही है या फिर आपको पसंद करती है। उसके बाद फ्रेंड्स वो हमारा पॉइंट अगला है कि क्या वो बहाने ढूंढती है आपसे बात करने के लिए। क्या कई बार ऐसा हुआ है कि वो आपके पास आके कोई भी बहाना, छोटा सा उल्टी सुल्टी बात कुछ भी लेके और वो आपसे पूछने लग जाती है। मान लीजिए कि कुछ भी आ, जो कि वो और किसी से पूछ सकती है, जैसे कि कॉलेज की हम स्कूल की बात करें तो वो आपके पास आके पूछती है कि यार अगला पीरियड किसका है। फ्रेंड्स वो और किसी से भी पूछ सकती थी, लेकिन अगर वो स्पेशली आई है आपके पास ये पूछने, तो फ्रेंड्स इसका मतलब है कि वो आपसे बात करने के बहाने ढूंढ रही है। इसका क्लियर इंडिकेशन है कि वो आपको लाइक कर रही है या इंटरेस्ट आप में ले रही है। उसके बाद फ्रेंड्स क्या वो ब्लश करती है जब वो आपसे बात करती है, आपके पास रहती है? फ्रेंड्स ब्लश करना कुछ नहीं, सिंपल शब्दों में शर्माना ही होता है। और ब्लश आप कई तरीक़ों से देख सकते हैं कि वो ब्लश कर रही है नहीं। वो ऐसा हो सकता है कि वो अपने हाथों से अपने चेहरे को छुपा लेती हो, या फिर या फिर आपके आँखों में अगर आँखें देख रही है और वो अचानक से नीचे कर ले और शर्माने लगे या थोड़ी सी स्माइल देने लगे नीचे मुँह करके, और या फिर हो सकता है कि वो आपको देख के हंस रही है और वो तुरंत उधर मुँह कर ले दूसरी साइड। तो ये क्लियर इंडिकेशन है कि वो शर्मा रही है और वो आप में इंटरेस्ट ले रही है। उसके बाद फ्रेंड्स अगला पॉइंट है कि क्या वो अपनी ड्रेसेस को दिखा रही है या फिर आपसे पूछ रही है कि क्या मैं आज अच्छी लग रही हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स अगर वो कोई नई ड्रेस लेके आई है, उसको पहन के आ रही है, हाँ कॉलेज की बात करिए क्योंकि स्कूल में तो यूनिफॉर्म होता है। अगर कॉलेज में मान लीजिए अगर उसने एक नई ड्रेस पहनी है और वो आके आपसे पूछ रही है, हेलो ओए मैं आज कैसी लग रही हूँ, तो इसका मतलब यही है कि वो आपसे तारीफ़ लूटना चाह रही है। वो आपसे मतलब वो कहीं ना कहीं कॉन्शियस है कि आप उसको कैसे, मतलब वो आपके नज़रों में कैसी है, आज अच्छी लग रही है कि नहीं लग रही। तो ये क्लियर इंडिकेशन है कि वो इंटरेस्ट ले रही है। फ्रेंड्स उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारा होगा अगला कि वो इस चीज़ में इंटरेस्ट ले रही है कि आप रिलेशनशिप में हैं नहीं, तो फिर ये बहुत ही अच्छा इंडिकेशन होता है कि वो कुछ ना कुछ चाह रही है, वो रिलेशनशिप में आने में इंटरेस्टेड है। क्योंकि फ्रेंड्स लड़कियाँ अक्सर ये सोचती हैं कि क्या ये मेरे से ही ऐसे बात कर रहा है या सबसे ही ऐसे बात करता है, क्या इसकी कोई गर्लफ्रेंड है या नहीं है, तो आपसे ज़रूर पूछेगी कि, और वो मतलब हो सकता है अचानक से भी पूछ ले, हो सकता है कि किसी बहाने से अगर कोई बात चल रही तो पूछ ले। अक्सर होता ही है कि वो अचानक से ही पूछ लेती है क्योंकि लड़कियाँ दिमाग ज़्यादा नहीं लगाती हैं, तो हो सकता है वो आपसे पूछ ले कि क्या, अच्छा एक बात पूछूँ सीरियसली, क्या तू रिलेशनशिप में है? तो फ्रेंड्स इसका बहुत ही अच्छा इंडिकेशन है कि वो आप में इंटरेस्ट ले रही है और रिलेशनशिप में आना चाह रही है। फ्रेंड्स पे हमने बताया था कि आपको किस तरीके से जवाब देना है अगर कोई लड़की आपसे पूछे कि आप रिलेशनशिप में है नहीं। आप इससे पहले वाली वीडियो ज़रूर देखिए अगर आपने नहीं देखी है तो। उसके बाद फ्रेंड्स हम बात करें तो हमारा अगला पॉइंट है कि क्या अगर आप ऑनलाइन चैट कर रहे हैं तो क्या वो आपकी रिप्लाई में बहुत ही जल्दी जवाब दे रही है और क्या वो अच्छे खासे लेंथ में जवाब दे रही है कि जैसे कि कोई भी सिंपल चीज़ है और वो बहुत ही तपाक से जवाब दे रही है और बहुत ही लंबे लंबे मैसेजेस कर रही है, तो इसका भी फ्रेंड्स बहुत अच्छा मतलब होता है कि वो आपके, आपसे बात करना चाह रही है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सब चीज़ें आपको ज़रूर हेल्प करेंगी कि आपको ये समझ में आ जाए कि वो आप में इंटरेस्ट ले रही है या नहीं, वो आपकी, आपको पसंद कर रही है या नहीं। फ्रेंड्स अगली वीडियो में हम ये बात करेंगे कि आप किसी लड़की से फ्लर्ट कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको अभी भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो कि आपको पता नहीं चल रहा हो कि वो लड़की आपको पसंद कर रही है नहीं, और आप कहीं पे भी कन्फ्यूज़न आ रहा है तो ज़रूर आप कमेंट में पूछिए, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी दुविधा को दूर करने के लिए। फ्रेंड्स, अगले वीडियो का वेट करते रहिएगा। अगली वीडियो हमारी फ्लर्ट पे आएगी कि हम फ्लर्ट कैसे करें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करिएगा। Thank you friends.